इस इंपॉर्टेंट एक्सप्लेनेशन को बहुत अच्छे से समझें, बहुत बार बोर्ड में आया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही थोड़े समय में ये एक्सप्लेनेशन का वीडियो है, इसको समझिएगा। हिंदू सिविलाइजेशन, हिंदू सभ्यता will we believe, हमें विश्वास है होगी, क्या करेगी? रिटेन, बनाए रखेगी इट्स कंटिन्यूटी, इसकी निरंतरता। क्योंकि हिंदू सभ्यता की सबसे बड़ी विशेषता है कि ये निरंतर है, ये चलायमान है, चलनशील है। द भगवत गीता और जो हमारा पवित्र धार्मिक ग्रंथ है हिंदू धर्म का, Bhagavad Gita will not cease, रुकेगी नहीं, टू इंस्पायर, प्रेरणा देने से मैन ऑफ एक्शन, उन लोगों को जो कर्मशील हैं या कर्मवीर हैं या जो कर्म पर विश्वास रखते हैं, या हम ऐसा कह सकते हैं भगवत गीता वैसे ही हम सबको कर्मशील होने का, अ, ज्ञान देती रहेगी, संदेश देती रहेगी, जैसा, जैसा कुरुक्षेत्र में भगवान कृष्ण ने अर्जुन से कहा था। उन्हीं के विचार, उन्हीं के संदेश इस गीता के माध्यम से सदैव हमारे साथ बने रहेंगे। एंड द उपनिषद्स, जो हमारे उपनिषद हैं, वो मैन ऑफ थॉट, विचारशील लोगों के लिए अच्छे लगते रहेंगे और उन्हें प्रभावित करते रहेंगे। तो दो बातें क्लियर हो गई होंगी। भगवत गीता हमें कर्म करने की शिक्षा देती है और उपनिषद हमें विचार करने की शिक्षा देते हैं कि हम अच्छा से विचार करें, अच्छे बने, और जब अच्छे बनेंगे और कर्म भी करेंगे तो हम दोनों मिलाकर अच्छे कर्म करेंगे। ठीक है। द, द चार्म माने, अ, आकर्षण एंड द ग्रेशियसनेस माने सुंदरता ऑफ द इंडियन वे, भारतीय जीवन पद्धति की ऑफ लाइफ विल कंटिन्यू, सदैव बनी रहेगी। मैंने कहीं पढ़ा है, आपने भी शायद सुना होगा, कहा गया है हिंदू एक धर्म नहीं है, एक जीवन पद्धति है। इसलिए इंडियन लाइफ स्टाइल, उसके कलर, उसकी खूबसूरती, उसके रंग, उसकी रोशनी, ये दुनिया को सदैव पसंद आते रहेंगे। हमारे यहाँ की मैरिजेस बड़ी कलरफुल हैं, लोग पसंद करते हैं। हमारे फेस्टिवल, कभी रंगों का त्यौहार, कभी रोशनी का त्यौहार, ये भारतीय संस्कृति की बहुत बड़ी शक्ति है। And the all the whole world you know accepted it and liked it. पूरी दुनिया ने इसे पसंद किया है और उसे स्वीकार भी किया है। हाउएवर मच अफेक्टेड, थोड़ा बहुत अफेक्टेड माने प्रभावित जरूर होगा। इट मे बी, वो भी राइटर कह रहा है ऐसा हो सकता है, by the labour saving devices of the west, जो पश्चिमी जीवन शैली है या जीने का जो ढंग है उसमें लेबर सेविंग है, मतलब ऐसे ऐसे प्रयोग और ऐसे ऐसे विज्ञान के चमत्कार पश्चिम में हुए हैं और ऐसी ऐसी मशीनें बनाई गई जहाँ पर लोग कम मेहनत में अधिक सफलता पाएँ। तो इसलिए लोग थोड़े से काम से बचने लगे या उतना फिजिकल एक्सरसाइज और फिजिकल पेन पहले से कम हुआ है। दूसरी ओर इंडिया का जो लाइफ स्टाइल रहा है वो हार्ड वर्किंग का रहा है और थॉटफुलनेस का रहा है। ये कंपैरिजन राइटर ने किया है इस लेसन में। People will still love the tales of the heroes of the Mahabharata, Mahabharata and the Ramayana.
लोग पहले भी पसंद करते थे और आज भी पसंद करते हैं और कल भी करेंगे हमारे रामायण महाभारत की कहानियाँ, उनकी गाथाएँ, उनकी वीरों की बड़ी-बड़ी बातें और बहुत बड़े-बड़े युद्धों की कहानियाँ। एक और एग्जाम्पल यहाँ पर कोट करना चाहूँगा। लॉकडाउन के दौरान हमने देखा टेलीविज़न पर रामायण और महाभारत का रीटेलीकास्ट हुआ बहुत सालों के बाद और लोगों ने टूट कर उसे देखा। इससे पता चलता है कि समय कितना भी बदला हो, लेकिन भारतीयों की सोच और भारत की श्रद्धा, भारतीय लोगों की जो अपने कल्चर के प्रति जो एक रुझान है, जो प्रेम है, स्नेह, आदर कभी ख़त्म नहीं होगा। And of the loves of Dushyant and Shakuntala, और वो लव स्टोरी पसंद करते हैं, दुष्यंत और शकुंतला की पसंद करते हैं। एंड पुरुरवाज एंड उर्वशी, और उर्वशी और पुरुरवा की पसंद करते हैं, हीर रांझा की भी करते हैं। The quiet and gentle happiness, और ये शांत और बड़ी सज्जन प्रसन्नता है, खुशी है, which has at all times pervaded Indian life, इसने सदैव भारतीय जीवन पर प्रभाव किया है। वेयर वेयर ऑपरेशन, जब जब इसकी आवश्यकता हुई है। आगे राइटर लिख रहा है, disease and poverty have not overclouded it, बीमारियाँ और गरीबी अगर इस पर पूरा प्रभाव ना डालें, अगर ना आई होती, it will surely not vanish, ये कभी भी समाप्त नहीं होती। The more hectic ways of the West, और जो पश्चिम का जो एक बहुत ही भाग दौड़ का जो शेड्यूल है ज़िंदगी का, वैसा ना आया होता। या हम ऐसा कह सकते हैं कि जो थोड़ा बहुत चेंज आता है वो दूसरे देशों के इन्फ्लुएंस से आया है। अदरवाइज इंडियंस जो लाइफ स्टाइल है, इंडियंस जो कल्चर है, जो सिविलाइजेशन है, जो लोगों की थॉटफुलनेस है, थिंकिंग है, वो नहीं बदली है। इसलिए हिंदू सिविलाइजेशन हमेशा जीवित रहेगा और सारे संसार को रोशनी देता रहेगा। This was the explanation which is very important dear ones. Please prepare it for the examination. Okay, bye, take care.